नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राजेश वधवा, आप देख रहे हैं khabarnama Haryana. दोस्तों, 29 मई का दिन हरियाणा की राजनीति के लिए बड़ा खास दिन साबित होने वाला है, क्योंकि इस दिन पंजाब में आम आदमी पार्टी की प्रचंड जीत के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में एक रैली करने जा रहे हैं। इस रैली में क्या खास रहने वाला है, इसको लेकर आज उत्तरी हरियाणा आम आदमी पार्टी के संगठन मंत्री सुखबीर चहल जी हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम इनसे जानेंगे कि इस रैली की तैयारियों को लेकर, रैली से जुड़ी और बातों को लेकर क्या कुछ खास है। नमस्कार सुखबीर जी।
नमस्कार राजेश जी।
सुखबीर जी, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूंगा कि 29 मई को जो रैली होने जा रही है, इस रैली को लेकर धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में किस प्रकार की तैयारियां की जा रही हैं?
देखिए, जो ये रैली की जा रही है अब बदलेगा हरियाणा नाम से, अ, लोगों की जो उम्मीद थी कि आम आदमी पार्टी दिल्ली के अंदर इतना कुछ कर चुकी है, पंजाब के प-, अंदर आते ही पहले महीने में ही तीस हज़ार कच्चे कर्मचारियों को पक्का कर दिया, पच्चीस हज़ार नई नौकरियां निकाल दी। इन सारी चीज़ों को देखते हुए हरियाणा वाले लोग भी चाहते थे कि हरियाणा में अरविंद केजरीवाल जी आएँ और उनतीस मई को उस रैली की शुरुआत करने जा रहे हैं। हम रैली से, अ, अरविंद केजरीवाल जी हरियाणा के अंदर राजनीति का नया आगाज शुरू करने जा रहे हैं।
तो इस रैली का क्या नाम रखा गया, जो मेन टैग लाइन है, स्लोगन जो है?
अ, रैली का नाम रखा गया अब बदलेगा हरियाणा, और पूरे हरियाणा के अंदर इसी नाम से इस रैली का प्रचार प्रसार किया जा रहा है। और हरियाणा में भी अब केजरीवाल जी आएंगे, इसी टैगलाइन, इन दो टैगलाइंस के साथ हरियाणा में प्रचार प्रसार रहेगा।
सुखबीर जी, मैं जानना चाहूंगा कि इस रैली में क्या खास रहने वाला, क्योंकि लोगों में बड़ी उत्सुकता है कि अरविंद जी जब आते हैं किसी मंच पर, जब, अ, ज-, साझा करते हैं स्टेज, तो कुछ ना कुछ नया बोलकर जाते हैं, ऐसा बोलकर जाते हैं जो जनता में बड़ी जिज्ञासा बढ़ा जाता है आने वाले दिनों में। तो ऐसा इस रैली में क्या खास होने वाला है?
देखिए, आम आदमी पार्टी मूलभूत सुविधाओं के ऊपर ही आई है। आज अगर हरियाणा के अंदर देखते हैं तो बेरोजगारी चरम पे है, महंगाई चरम पे है, ये बहुत सी चीज़ें ऐसी हो रही हैं। पिछले सात साल से आपके कुरुक्षेत्र के अंदर एक सड़क बन रही है, मेरे ख्याल से यहाँ पे एयरपोर्ट बन जाना चाहिए था इतने दिनों में उसको पार करने के लिए। इन्हीं चीज़ों को लेके अरविंद केजरीवाल जी इन मुद्दों को लेके बातचीत करेंगे कि हरियाणा में क्या कारण है, क्या कमियां हैं। इसको लेके हमने एक प्रोजेक्ट चलाया हुआ है जिसमें गाँव में गाँव-गाँव जाके हम समस्याएं पूछ रहे हैं, उन समस्याओं को लेके रैली के अंदर बातचीत की जाएगी।
अ, सुखबीर जी, आप अरविंद जी के साथ शुरू से लगे हुए हैं, उनके संघर्ष के साथी रहे हैं, आपने उनको नजदीक से देखा, आप उन्हें अच्छी तरह जानते हैं, तो आपका क्या मानना है कि 29 मई की रैली के बाद हरियाणा की राजनीति में किस प्रकार का बदलाव देखने को मिलेगा?
जब से पंजाब हमने जीता है तो शायद ही कोई ऐसा दिन होगा जब हम घर पे बैठे हों। दिन के अंदर आठ आठ दस दस सभाएं हो रही है। माननीय सुशील गुप्ता जी के नेतृत्व में पूरे हरियाणा के अंदर सभाएं की जा रही है, ज्वाइनिंग की जा रही है। और इसी चीज़ को लेके हरियाणा में जब रैली होगी तो ये जो वेव आई है, ये जो लहर है, हवा आई है, ये तूफान के अंदर बदलने वाली है। लोगों में उत्सुकता इतनी ज़्यादा है, लोग तैयार बैठे हैं कि हमें भी ज्वाइन कराओ। हम जिस भी गांव के अंदर जाते हैं, गांव वाले लोग कहते हैं जी बस पुरानों को मत लेके आना। इन उनके लिए जो शब्द इस्तेमाल करते हैं वो शायद चैनल पे इस्तेमाल करना ठीक नहीं है, लेकिन लोग ये चाहते हैं कि नए लोगों के साथ ये आम आदमी पार्टी यहाँ पे आए।
हरियाणा की जनता कहीं ना कहीं बदलाव चाहती है, आपका ही कहना है?
पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से बदलाव चाहती है। और ये कह रही है कि आप लोगों को ईमानदारी के साथ काम करने की ज़रूरत है, चाहे वो बड़ा नेता हो चाहे छोटा नेता हो, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता पे भी वो विश्वास करते हैं।
सुखबीर जी, जिस प्रकार मैं दोबारा भी रिपीट कर रहा हूँ, आप शुरू से साथ रहे अरविंद जी के, उनकी सोच का, दूरदर्शिता का आप अच्छी तरह अनुमान लगा सकते हैं। तो ऐसे में जिस प्रकार आम आदमी पार्टी में कई पुराने चेहरे भी शामिल हो रहे हैं, जिनके बारे में विपक्षी दल भी खुद कहने लगे कि ये तो उस पार्टी का डिफेक्टेड माल है, रिजेक्टेड माल है जो आम आदमी पार्टी में जा रहा है, तो जनता में भी कहीं ना कहीं इस बात को लेकर एक प्रश्न चिन्ह है कि आम आदमी पार्टी ऐसे लोगों को टिकट देगी, क्या कहना है इसको?
एक चीज़ समझ में आती है अपने को, मैं अगर दूसरी पार्टी में हूँ तो उसकी विचारधारा को लेके काम करता हूँ। अभी निर्मल सिंह जी ने ज्वाइन किया, हमने पंजाब के अंदर ये बोला कि एक एमएलए एक पेंशन के साथ काम करेगा। हमारी तो सत्ता नहीं है यहाँ पे, लेकिन निर्मल सिंह जी आम आदमी पार्टी ज्वाइन करते हैं, वो चार बार से विधायक थे, चार पेंशन ले रहे थे, उन्होंने अपनी तीन पेंशन छोड़ दी, वो एक पेंशन पे काम अब ले रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो व्यक्ति आम आदमी पार्टी के अंदर आता है उसके ऊपर एक ही कंडीशन है कि आम आदमी पार्टी की विचारधारा, करप्शन के खिलाफ जो हमने लड़ाई शुरू की थी, ईमानदारी की राजनीति जो हमने शुरू की थी, उसको उसको अपनाना पड़ेगा। अगर वो अपनाएंगे तो आम आदमी पार्टी के अंदर वो फिट बैठते हैं।
अगर इस हम रैली की बात करें, उनतीस मई को जो रैली होने जा रही है, उस रैली में लगभग कितने लोगों के आने की संभावना है?
रैली में जो अब तक हमारे पास डाटा है वो दो लाख से ऊपर जा चुका है। आज भी मैं अगर आपको दिखाऊं, जो कंप्यूटर पे लड़के काम कर रहे हैं, कॉलिंग कर रहे हैं, जिन्होंने एक एक व्यक्ति ने बताया कि मैं दस लोगों को लेके आऊँगा या मैं सौ लोगों को, तो इस तरीके से हमने वो डाटा इकट्ठा किया और कॉलिंग चल रही है। लगभग लगभग दो लाख लोगों का अब तक डाटा आ चुका है।
और इन लोगों के बैठने को बैठने को लेकर, खाने पीने को लेकर क्या व्यवस्था की जा रही है, टेंटिंग को लेकर?
ये आम आदमी पार्टी की रैली है, पचहत्तर हज़ार से ऊपर कुर्सियाँ लगाई जा रही हैं, एक चीज़। दूसरा, वहाँ पे पानी की व्यवस्था कर दी गई है, पानी की कोई समस्या नहीं आएगी। और जो रास्ते हैं, रास्तों के ऊपर हमारे वॉलेंटियर काम करेंगे। ये सारी व्यवस्थाएं हो चुकी हैं। खाने की व्यवस्था है, आम आदमी है, आम आदमी अपने घर से खाना लेके आएगा, चार रोटियां बांध के नमक मिर्च के साथ वो आएगा और हरियाणा के बदलाव की इस लड़ाई के अंदर अपना योगदान देगा।
अरविंद केजरीवाल जी के मंच को अरविंद केजरीवाल जी के अलावा और कौन-कौन से नेता साझा करने वाले हैं?
हरियाणा के सह प्रभारी सुशील गुप्ता जी, राज्यसभा सांसद, जो दिन रात हरियाणा के अंदर काम कर रहे हैं, सह प्रभारी दिनेश प्रताप जी रहेंगे और हरियाणा की यूनिट रहेगी।
पंजाब या दिल्ली से भी जो संभावना जताई जा रही है कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान शामिल हो सकते हैं, कई और विधायक और दिल्ली सरकार से भी कई मंत्री विधायक शामिल होंगे, ऐसी कोई संभावना है?
अभी तक ऐसा कुछ नहीं आया। जैसे ही आएगी कोई चीज़ नया डेवलपमेंट होगी या डिसीजन लिए जाएंगे आप लोगों।
तो सुखबीर, जो 29 मई की रैली से पहले जो लोगों को निमंत्रण दिया जा रहा है अलग अलग शहरों में, गांव में, ब्लॉक स्तर पर, लगभग कितनी सभाएं, कोई ऐसी योजना बनाई गई, कितनी सभाएं आयोजित की जाएंगी, कोई आंकड़ा इनका?
गांव-गांव के स्तर पे जाके रैली की सभाएं की जा रही हैं और हर एक को ये बताया जा रहा है कि आम आदमी पार्टी की रैली, लोग तैयार बैठे हैं। लोगों ने कहा है जी ट्रैक्टर ट्रैली के अंदर आएंगे, साधन भेजने की ज़रूरत नहीं है। आम आदमी पार्टी के साथ आम आदमी के तरीके से। और इस रैली में जो आपने कहा कि क्या तैयारियां की, मैं कहता हूँ हमें तैयारी करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही। लोग तो ये कह रहे हैं जी आप बस जगह बताइए कहाँ आना है, लोग दिल से आएंगे और खूब लोग आएंगे।
तो जनता में किस प्रकार की उत्सुकता नजर आ रही है? जैसे आप लोगों के पास जा रहे हैं, लोगों को आप निमंत्रण देने के लिए जा रहे हैं कि उनतीस मई को आप बढ़ चढ़कर भाग लें, लोग आपको कोई समस्याएं भी बता रहे हैं, अपना दुख दर्द भी बता रहे हैं, या विपक्ष से, सत्ता पक्ष से कुछ किसी प्रकार की नाराजगी भी जता रहे हैं?
एक नाराज़गी उन्होंने बड़ी दिखाई आम आदमी पार्टी से कि आप लेट बहुत हो, अगर थोड़ा सा और पहले आते तो हम और उत्साह से चलते, लेकिन वो अभी उत्साहित है, उसको और ज़्यादा तरीके से आएंगे। समस्याएं बड़ी बताई गई हैं गांव के अंदर, जैसे पानी की निकासी की समस्या है, जो तालाब होते थे हमारे, जोड़ होते थे, उनके अंदर गंदगी भर गई है, अब अपने मवेशी जानवर पानी नहीं पी सकते वहाँ पे। पानी की निकासी की समस्या सबसे बड़ी है। दूसरी है पानी, पीने के पानी की समस्याएं। पूरे दक्षिण हरियाणा और उत्तर हरियाणा के बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहां पे आज भी महिलाएं सिर पे पानी उठा के चलने के लिए मजबूर है। ये हमने गांव से इकट्ठे किया। बिजली की समस्या है, चौबीस घंटे बिजली नहीं आती, इन्वर्टर के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है, इन्वर्टर सीटी मार जाते हैं। एक है सरकारी स्कूल की समस्या। सरकारी स्कूल के अंदर बच्चे बड़े कम हैं, बिल्डिंग दिखने को है लेकिन वहाँ पे मूलभूत सुविधाएं नहीं हैं। टीचर्स परेशान हैं कि उनको सर्वे के काम पे लगा दिया जाता है, बच्चे अब वहाँ पे। तो इस तरीके की बहुत सी समस्याएं हैं जो हमने उस सर्वे के दौरान ली है और इनके ऊपर हम काम करने की कोशिश करेंगे।
सुखबीर जी, अगर हरियाणा की जनता आम आदमी पार्टी को सरकार बनाने का अवसर प्रदान करती है तो किस प्रकार का बदलाव हरियाणा में देखने को मिलेगा?
एक क्रांतिकारी बदलाव होगा। मैं नहीं कहता कि यहाँ पे हम जन्नत बना देंगे, लेकिन इतना ज़रूर है, लोग ये कहेंगे कि अगर आपको सरवाइव करना है, अगर आपको अच्छी ज़िंदगी जीनी है तो आओ हरियाणा के अंदर रहते हैं। अगर युवाओं के लिए बात करेंगे तो हर युवा के पास रोज़गार होगा। अगर किसान की बात करेंगे तो किसान की हर समस्या का समाधान होगा, उसकी ख़राब हुई फसल को ठीक से मुआवजा मिलेगा, जो दिल्ली के अंदर पचास हज़ार रुपये हेक्टेयर के हिसाब से दिया जाता है, उसी तर्ज के ऊपर यहाँ पे भी काम किया जा, जाएगा। सिर्फ दिल्ली मॉडल नहीं है, अरविंद केजरीवाल जी की जो सोच है उसको पूरी तरीके से हरियाणा के अंदर इम्प्लीमेंट किया जाएगा। उसका एक कारण भी है, अरविंद केजरीवाल जी हरियाणा से संबंध रखते हैं, हरियाणा के बेटे हैं। अगर वो दिल्ली में जाके इतना काम कर सकते हैं, उन्हें जिस दिन हरियाणा के अंदर जनता काम करने का मौका देगी तो मेरे ख्याल से सबसे बड़ा बदलाव हो।
जिस प्रकार पंजाब में पंजाब के मुख्यमंत्री का चेहरा चुनाव से पहले घोषित कर दिया गया था, क्या हरियाणा में भी ऐसे पार्टी अपना चेहरा घोषित करेगी मुख्यमंत्री का?
ये ऊपर की लीडरशिप तय करेगी और मुझे लगता है कि उस दिन तक हमारे पास बहुत से चेहरे होंगे। जनता को चुनना है कि ये किस चेहरे को, एक आम आदमी ही इसका चेहरा बनेगा।
ये तो मान सकते हैं कि आम आदमी ही होगा, यानी आम आदमी मतलब नया चेहरा।
बिल्कुल आम आदमी होगा और इसमें कोई दो राय नहीं है और ईमानदार लोगों की सरकार बनेगी, जिसका विजन क्लियर होगा कि उसको करना क्या है, जिसको ये समझ में आएगा कि जो मॉडल जो आम आदमी पार्टी ने दिया उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है, जो संगठन का साथी होगा उसको आम आदमी पार्टी आगे बढ़ाएगी।
धन्यवाद सर।
Thank you, thank you.
तो ये थे हमारे साथ सुखबीर चहल जी, जिन्होंने एक बात तो स्पष्ट कर दी कि 29 मई को हरियाणा में एक बदलाव रैली के रूप में अरविंद केजरीवाल रैली में शामिल होने जा रहे हैं। दो लाख का दावा किया जा रहा है। यदि ये दावा 50 परसेंट भी माना जाए, अगर एक लाख लोग भी इस रैली में शामिल होते तो हरियाणा की राजनीति में ये रैली बदलाव का मील का पत्थर साबित होगी। धन्यवाद।